नमस्कार बच्चों, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का प्रश्न चार आज हम करने जा रहे हैं। देखिए प्रश्न है, सौ से छोटी ऐसी सभी संख्याएँ लिखिए जो तीन और चार के सार्व गुणज हैं। बच्चों तीन और चार के सार्व गुणज निकालने हैं हमें <clears throat> और सौ से छोटे होने चाहिए सारे। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ लिखता हूँ तीन के गुणज। तो तीन के कुछ गुणज हम लिखते हैं। तीन का पहाड़ आपको पता है, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छिके अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन अठे चौबीस, तीन नौ सताईस, सत्ताईस, तीन दह तीस, फिर तैतीस, छत्तीस, उनतालीस, बयालीस, पैंतालीस, अड़तालीस, इक्यावन, उसके बाद चौवन, सत्तावन, इस प्रकार से तीन का पहाड़ा चलता रहता है। हम सौ तक नहीं लिख रहे हैं, उसका कारण मैं अभी आपको बता दूंगा। इसी प्रकार से आप चार के गुणज लिखिए। चार के गुणज, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तीहे बारह, चार चौके सोलह, चार पंजे बीस, चार छिके चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, फिर बत्तीस, फिर चार नीम छत्तीस, चार दहा चालीस, और उसके बाद भी चार का पहाड़ा, ग्यारह चौके चौवालीस, बारह चौके अड़तालीस, तेरह चौके बावन, चौदह चौके छप्पन, पंद्रह चौके साठ, उसके बाद चौंसठ, अड़सठ, बहत्तर, इस प्रकार से चार के भी गुणज हमें लेने सौ तक है, लेकिन हम नहीं ले रहे हैं, उसका कारण मैं अभी आपको बता रहा हूँ। अब हम यहाँ लिखेंगे बच्चों सार्वगुणज। याद रखिए हमें तीन और चार के सार्वगुणज लिखने हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली संख्या जो दोनों पहाड़ों में आती है, यहाँ है तीन छः नौ बारह, यहाँ है चार आठ बारह। तो पहली संख्या जो दोनों का सार्वगुणज है वह कौन सी है? बारह। बारह ऊपर भी है नीचे भी है बारह। इसके बाद अगली संख्या देखिए पंद्रह अठारह इक्कीस चौबीस सोलह बीस चौबीस, ठीक है, ये चौबीस है। तो दूसरी संख्या कौन सी है जो दोनों पहाड़ों में आ रही है? यहाँ भी है चौबीस और यहाँ भी है चौबीस। आगे देखते हैं सत्ताईस तीस तैतीस छत्तीस उनतालीस अट्ठाईस बत्तीस छत्तीस छत्तीस। देखिए यहाँ भी छत्तीस है, यहाँ भी छत्तीस है।
आगे देखते हैं, उनतालीस, बयालीस, पैंतालीस, अड़तालीस, चौतालीस, चौतालीस, चालीस, चौतालीस, अड़तालीस। तो देखिए ये अड़तालीस यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो ये भी सार्वगुणज है। बच्चों मैंने आपको जब सार्वगुणज किया था तब भी समझाया था, सार्वगुणजों में जो पहला नंबर आ जाए, पहली संख्या आ जाए, उसी का पहाड़ा चलता है। देखिए बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, तो हमें इनको सौ तक इनके गुणज लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर हम जानना चाहें कि तीन और चार के सार्वगुणज सौ से छोटे कौन से होंगे, तो हम क्या कर सकते हैं, बारह का पहाड़ा लिख सकते हैं, सौ से छोटा। तो बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस। इसको देखे बिना ही मुझे पता है कि अगली जो संख्या होगी वो होगी बारह पाँचे साठ। आप देखिए चौवन सत्तावन के बाद यहाँ आना था साठ, और यहाँ भी बावन छप्पन साठ, तो साठ और साठ भी यहाँ पर कॉमन है। देखिए ये साठ और ये साठ। इसी प्रकार से बारह का पहाड़ आगे कर दो तो वो तीन और चार के गुणज ही आएंगे। बारह छीक बहत्तर, बारह साते चौरासी, बारह आठे छियानवे, बारह नाए एक सौ आठ, लेकिन एक सौ आठ सौ से बड़ा हो गया, तो हमें सौ से छोटे तीन और चार के सार्वगुणज लिखने थे। हमने कुछ सार्वगुणज तो दोनों में कॉमन देखकर देखे, फिर हमने देखा कि बारह का पहाड़ा चल रहा है तो हमने बारह का ही पहाड़ा लिख दिया, सौ से छोटा। तो ये जो संख्याएं हैं बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौरासी और छियानवे, ये सौ से छोटी सभी संख्याएं हैं जो तीन और चार के सार्वगुणज हैं। ये हो गया हमारा प्रश्न सॉल्व। आशा करता हूं ये आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।